Hello everyone, welcome to my channel Com Scholar. देखिए ये जीएसटी का काफ़ी दिनों बाद एक लेक्चर वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूँ और एक नया चैप्टर है that is place of supply. देखिए आपको जीएसटी की अब काफ़ी बेसिक नॉलेज होगी होगी because without any basic knowledge you can't even understand the fundamental और the importance of this chapter. So it's better पहले आप अपने जो हैं अपने फंडामेंटल जो बेसिक हैं जीएसटी के वो अच्छे समझो, उसके बाद आप जो है इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ो। ऑलराइट, देखिए पहले आपको हम समझते हैं कि इस चैप्टर की जो है इम्पोर्टेंस क्या है। देखिए जब हम जीएसटी को पढ़ते हैं या फिर अगर प्रैक्टिकल सेंस में बात करें तो जब जीएसटी लेवी होता है, बेसिकली हमारे जो जीएसटी लेवी होता है वो टैक्स देखिए कौन कौन से होते हैं। एक तो होता है आपका देखिए CGST plus SGST, right. एक होता है आपका सीजीएसटी प्लस यूटीजीएसटी और एक होता है आपका आईजीएसटी, राइट। दैट मीन्स अगर मान लीजिए ये होगा आपका इंट्रा स्टेट में, दैट मीन्स अगर सप्लाई इंट्रा स्टेट हो रही है तो फिर क्या लगेगा CGST plus SGST. But अगर मान लीजिए हो रहा है इंट्रा यूटी, इंट्रा यूटीज में हो रहा है तो फिर क्या लगता है CGST plus UTGST. But अगर इंटर स्टेट हो रहा है तो फिर क्या लगता है IGST, that is inter state goods and service tax, right. तो ये आपका जो लगेगा वो क्या होगा इंटर स्टेट, राइट। एंड जब हमने रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म चैप्टर पढ़ा था तब हमने वहाँ पर एक छोटे से डेफिनेशन पढ़ी थी कि सीजीएसटी क्या होता है या एसजीएसटी कब लेवी होता है या आईजीएसटी कब लेवी होता है। बेसिकली आपको हमेशा जो है दो टर्म यूज करना आ, आ, समझ आने चाहिए। एक तो होता है लोकेशन ऑफ सप्लायर या फिर प्लेस ऑफ सप्लायर, राइट। और एक होता है आपका प्लेस ऑफ सप्लाई या फिर इसको बोलते हैं हम लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट, राइट। अगर मान लीजिए ये दोनों अगर सेम स्टेट में हैं तो फिर क्या लगेगा आपका इंट्रा स्टेट। तो फिर क्या, किस टाइप का टैक्स लगेगा आपका CGST plus SGST. I repeat, अगर मान लीजिए लोकेशन ऑफ सप्लायर या लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट, अगर इन दोनों का ही लोकेशन अगर एक ही स्टेट में है तो क्या लगेगा CGST plus SGST.
और इन दोनों की अगर लोकेशन अगर डिफरेंट स्टेट में है तो फिर क्या लगेगा आपका आईजीएसटी। सीधी सी बात यही है, राइट। बट हमेशा याद रखना कि लोकेशन सप्लायर को ही हम प्लेस ऑफ सप्लाई भी बोल सकते हैं एंड लोकेशन ऑफ रेसिपेंट को हम प्लेस ऑफ सप्लाई भी बोल सकते हैं। बट कुछ कुछ केसेस में ऐसा है जहाँ पर आपको इनको ढूंढना बड़ा मुश्किल होता है। सर कैसे? ये तो सीधी सी बात है, हमेशा भी ढूंढना है कि भी रेसिपेंट कहाँ पर है और सप्लायर कहाँ पर है। इसमें दिक्कत क्या है? देखिए कुछ एक्सेप्शन केसेस ऐसे होते हैं जहाँ पर आपको बताना बहुत, आइडेंटिफाई करना बड़ा मुश्किल होता है कि भी हम कौन से स्टेट में इसको हम माने, क्योंकि देखिए जब तक आप प्लेस ऑफ सप्लाई अच्छे से नहीं पढ़ोगे तो फिर आपके जो अब अपकमिंग जो चैप्टर आएँगे, जो स्पेशली एक बहुत बड़ा चैप्टर है that is input tax credit, उसको समझना बड़ा मुश्किल होगा। Because input tax credit आपको बेसिकली होता है क्या, that is कोई भी क्रेडिट लेना, राइट। अगर मान लीजिए सप्लायर ने अगर किसी भी रिसीट पे या गुड्स हो चाहे सर्विसेज हो, अगर उस पर टैक्स पे अगर उसको कोई रिसीट गुड्स या सर्विस पे अगर उसको क्रेडिट लेना है तो उसको सप्लाई तो करना पड़ेगा, लेकिन वो सप्लाई कहाँ कर रहा है वो डिपेंड उस पर भी करेगा, राइट। हाँ, उसका एक मैकेनिज्म होता है, मैंने उसका एक इंट्रोडक्शन वीडियो लेक्चर अपलोड किया हुआ है, आप वहाँ पे देख सकते हो। तो IT से जब पढ़ेंगे तब पता होना चाहिए कि कौन से स्टेट में किसको मिलेगा, because ultimately GST क्या है आपका डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, राइट। तो जहाँ पर डेस्टिनेशन यानी कि जहाँ पर जिस स्टेट में जाके वो सर्विस ख़त्म हो रही है या फिर गुड्स जहाँ पर अल्टीमेट कंज्यूम हुए हैं, उसी स्टेट को जो है वो आईटीसी का बेनिफिट मिलेगा। बट पता तो चले कि लोकेशन ऑफ सप्लायर या लोकेशन ऑफ रेसिपेंट कौन कौन से स्टेट में है, क्या वो एक ही स्टेट में है या डिफरेंट स्टेट में है। सर इसमें मुश्किल क्या है? मुश्किल ये है, जैसे मान लीजिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, राइट। एक एग्जांपल समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए आप जो है ट्रेन से जा रहे हो, राइट। आप मान लीजिए ट्रेन में आप मान लीजिए फर्स्ट ए पॉइंट से आपने जर्नी अपनी स्टार्ट की, फिर मान लीजिए आपको ये बी सी डी और ई, आपको ई पॉइंट पे जाना है। आप आप चढ़े कहाँ से? ए, ए से, आपको जाना कहाँ है? ई से, राइट। अब मान लीजिए अब ऑन बोर्ड आपने मान लीजिए वहाँ पर कोई गुड्स जो हैं वो कंज्यूम किए या गुड्स आपने परचेज किए, मान लीजिए आपने बी स्टेट पे आए, आपने वो गुड्स जो परचेज कर लिए। अब जब आपने गुड्स जो जब परचेज किए क्या, तो क्या आप ट्रेन में देखोगे बाहर विंडो पे कि आप कौन से स्टेट में हो, क्या आपके प्लेस ऑफ सप्लाई क्या उनसे स्टेट माने, क्या बी माने, राइट। तो इसमें यहाँ पर जो है कन्फ्यूज़न होती है, आप बता नहीं पाओगे इसमें, आप बहुत दिक्कत होती है, राइट। या जैसे मान लीजिए आपने जब बी में स्टेट आया तब आपने बोला उसको कि भी आप मुझे ये गुड्स दे दो, ठीक है, लेकिन मान लीजिए उसके पास जो है वो प्रॉपर जो है पैकिंग पैकिंग वाला गुड्स नहीं है, उसने बोला मैं आपको थोड़ी देर में आके देता हूँ, तब तक जो है सी स्टेट आ गया, आपने सी स्टेट में आ, आके आपने जो है वो गुड्स ले लिए, लेकिन आपने पेमेंट करते करते मान लीजिए जब डी स्टेट में पहुँच गए, राइट, तो फिर क्या ये, तो फिर प्लेस ऑफ सप्लाई कौन से स्टेट में माने, बी में माने, सी में जाना है या डी में माने, राइट। तो इस केस में देखिए तब जाके जो है आपको कंफ्यूजन हो सकती है कि लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट या लोकेशन सप्लाई क्या मान के चलें, राइट। तो अभी आप देखो इसका जवाब नहीं दबाओगे, इस, इस चैप्टर की इंपॉर्टेंस यही बताती है कि अच्छी तरह से उसको डिटरमाइन करना कि प्लेस ऑफ सप्लाई या फिर प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होता है बेसिकली, हम वही समझने आ रहे हैं। ऑलराइट, तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पर हम बेसिकली हम चार सेक्शन पढ़ने जा रहे हैं, section 10, section 11, section 12 and section 13। पहले हम पढ़ेंगे सेक्शन 10। सेक्शन 10 देखिए किसके बारे में बताता है, that means place of supply other than imports and export. हम इनकी बात नहीं कर रहे, that means import export की बात करें या फिर इन शॉर्ट हम बोलें कि भाई यहाँ पर जो है लोकेशन ऑफ जो, यानी कि यहाँ पर जो आपके 10 स्टेट्स में हम क्या मान के चलेंगे कि जो सप्लायर एंड रेसिपिएंट दोनों के दोनों जो हैं वो कहाँ पर हैं, इन इंडिया में, यानी कि इनकी लोकेशन वो कहाँ पर है, इंडिया में ही है, दोनों में से कोई बाहर नहीं है, वो इंडिया में ही है, तब जाके जो है वो सेक्शन 10 एप्लीकेबल होगा। लेकिन याद रखना स्टूडेंट्स, हम यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं, जो भी सेक्शन पढ़ने जा रहे हैं वो पढ़ने जा रहे हैं as per I G S T act, क्योंकि कंफ्यूजन हो सकती है क्योंकि आपने सेक्शन 10 ऑलरेडी पढ़ चुके हो। सेक्शन 10 हमने क्या पढ़ा था अगर आपको अच्छे से याद हो तो, हमने क्या पढ़ा था, हमने देखिए एक तो सेक्शन 9 पढ़ा था, सेक्शन 9 में क्या पढ़ा था, reverse charge mechanism, right. Section 10 हमने क्या पढ़ा था, कंपोजिशन लेवी, राइट। तो उससे आप कंफ्यूज मत होना, वो पढ़ा था हमने सी जी एस टी एक्ट में, यहाँ पर आप क्या पढ़ रहे हैं, आई जी एस टी एक्ट में। तो यहाँ पढ़ रहे हैं place of supply under I G S T act, और पहला सेक्शन है that is section 10, और सेक्शन 10 कब एप्लीकेबल होता है, यहाँ पर लोकेशन ऑफ सप्लायर और लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट दोनों की लोकेशन कहाँ पर है, वो इंडिया में है, राइट। चलिए फर्स्ट केस पढ़ते हैं यहाँ पर हम। फर्स्ट केस क्या लिखा हुआ है, where the supply involves movement of goods whether by the supplier और रेसिपिएंट और बाय एनी अदर पर्सन। यानी कि यहाँ पर जो है गुड्स की इन्वॉल्वमेंट हो रही है, यानी कौन से गुड्स हैं वो, वो मूवेबल गुड्स हैं, यानी कि गुड्स वो, वो डिलीवर हो रही है, कि कौन डिलीवर कर रहा है, सप्लायर कर रहा है, ठीक है। यानी कि जैसे मान लीजिए, मान लीजिए कि, अ, जो सप्लायर है, जो सप्लायर है वो कहाँ पर है, दिल्ली में है, राइट। एंड जो रेसिपिएंट है मान लीजिए वो कहाँ पर है, वो हरियाणा में है, ठीक है, तो उसने जो है सप्लायर ने दिल्ली से हरियाणा में गुड्स डिलीवर किए, ठीक है, तो प्लेस ऑफ सप्लाई यहाँ पर क्या मानेंगे, हरियाणा, क्योंकि उसने हरियाणा में जाके ही जो है गुड्स सप्लाई किए। सर आपने हरियाणा क्यों माना, क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, ध्यान से देखिए, प्लेस ऑफ सप्लाई क्या मानेंगे, location of goods at the time at which the movement of goods terminates, यानी कि अल्टीमेट जहाँ पर गुड्स की जर्नी जो है वो टर्मिनेट हुई है, या फिर डेस्टिनेशन ऑफ गुड्स। तो देखिए यहाँ इस केस में देखिए सप्लायर ने दिल्ली से जो है हरियाणा गुड्स जो है वो डिलीवर किए, तो अल्टी अल्टीमेट वो टर्मिनेट कहाँ पर है, हरियाणा में, तो प्लेस ऑफ सप्लाई क्या मानेंगे, हरियाणा, और, और लोकेशन ऑफ सप्लायर क्या मानेंगे, दिल्ली। तो इस केस में आपका टैक्स कौन सा बना, I G S T act, right. तो आपको आंसर देखिए यहाँ पे लिखना होगा प्रॉपर कि as per section 10 where the movement of goods are involve the place of supply would be the location of goods where the movement of goods terminate, that's it. आपको यही आंसर लिखना है, राइट। तो प-, पहला केस क्या होगा, जहाँ पर गुड्स की मूवमेंट की, अ, अ, इन्वॉल्वमेंट है, तो ज-, अल्टीमेट जहाँ पर गुड्स डिलीवर हुए वही क्या मानेगा, प्लेस ऑफ सप्लाई, राइट। अच्छा देखो यहाँ पर हम जो मेनली जो फोकस करना है ना, वो फोकस करेंगे कि प्लेस ऑफ सप्लाई डिटरमाइन करना है, क्योंकि देखिए लोकेशन ऑफ सप्लायर तो हमें पता ही है कि जहाँ पर वो जहाँ से वो सप्लाई कर रहा है वो क्या बन गया, लोकेशन ऑफ सप्लायर या प्लेस ऑफ सप्लायर, ठीक है। हम अल्टीमेट क्या बना रहे हैं, हम डिटरमाइन क्या करना है, प्लेस ऑफ सप्लाई। और प्लेस ऑफ सप्लाई वैसे, अ, मैक्सिमम केसेस में क्या होता है, that is location of recipient, but कुछ ऐसे एक्सेप्शन केसेस ऐसे होते हैं जहाँ पर रेसिपेंट के नहीं सप्लायर के ही प्लेस ऑफ सप्लाई मानते हैं, ठीक है। आई, I repeat, देखिए अल्टीमेट हमको क्या डिटरमाइन करना है, that is place of supply, और एक होता है आपका लोकेशन ऑफ सप्लायर। तो लोकेशन सप्लायर मीन्स जहाँ से वो सप्लाई कर रहा है, कौन सप्लायर। लेकिन place of supply basically in most cases क्या होता है, location of recipient most cases में। बट कुछ एक्सेप्शन केसेस हैं जहाँ पर हमें भाई बड़ी कंफ्यूजन होती है कि प्लेस ऑफ सप्लाई क्या मान के चलें। जैसे देखिए ऊपर हमने जर्नी वाला केस लिया था, अब उस केस में क्या होगा वो हम देखेंगे जब एग्जाम्पल आएगा, जब केस आएगा, राइट। तो मेनली हमें फोकस करना है कि प्लेस ऑफ सप्लाई को कैसे डिटरमाइन करें। चलिए सेकंड केस पढ़ते हैं। Where the goods are delivered to the recipient और any other person on the direction of the third person by way of transfer of title और otherwise, and this is the most important term that is called bill to ship model, right. यहाँ पर मतलब क्या हो रहा है, जैसे देखिए एग्जांपल देखिए यहाँ पर एक बार, हम ये वाला एग्जाम्पल पढ़ रहे हैं, देखिए ऐसा मान लीजिए ए बी, ए ने, ए में मान लीजिए वो कहाँ पर है, उसकी स-, ये सप्लायर वो कहाँ पर है, दिल्ली में है, और ये जो बी है वो कौन है, यूपी में है। बी ने ब-, अ, जब ए जो है गुड्स डिलीवर कर रहा था बी को यूपी में डिलीवर कर रहा था, तब ए ने इंस्ट्रक्ट किया कि आप जो है, अ, ये जो गुड्स है मेरे बिहाफ पे आप सी को डिलीवर कर दो। और सी कहाँ पर है, मान लीजिए सी है मुंबई में। I repeat, पहले यू-, यूपी में जो रेसिपेंट है उसने वो गुड्स परचेज किए, उसने पेमेंट कर दी, और अब जो है जो दिल्ली में जो सप्लायर बैठा है वो उसको वैसे तो उसने जो बिल बनेगा वो बी के नाम पे बनेगा, जो बिल बनेगा वो बी के नाम करेगा, क्योंकि बी ने मान लीजिए ऑनलाइन पेमेंट कर दी और बोल दिए ए को कि अब आप जो है गुड्स पहले आप मुझे दे दो, लेकिन जैसे ही वो गुड्स वहाँ से निकल रहे थे दिल्ली से, तभी बी ने जो है इंस्ट्रक्शन दे दी कि आप यूपी में मेरे गुड्स लेके मत आओ, तो आप मुझे मेरे यहाँ पे जो है सी को दे दो, सी कहाँ पर है, मुंबई में, तो सी में आप सी को जो आप डिलीवर कर दो, ठीक है। तो यहाँ पर आप करेगा डे-, ये दिल्ली जो में से सप्लायर बैठा है वो क्या करेगा, वो ये डिलीवर कर देगा, यानी कि शिप टू मुंबई। तो इसी को बोलते हैं bill to ship model, bill to ship model. I repeat, Delhi में सप्लायर है, उसको वैसे डिलीवर करना था यूपी में, लेकिन बी के इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग जो है सप्लायर ने जो गुड्स डिलीवर कहाँ कर दिए, मुंबई में। अब इस केस में प्लेस ऑफ सप्लाई कहाँ मानेंगे, देखिए थोड़ा प्रैक्टिकल सोचिए, बिल किसके नाम पे है, बी के नाम पे है, राइट। अब मान लीजिए बी कौन है, सप्लायर है, तो इस केस में देखिए, अ, डेस्टिनेशन, अ, तो वही मानेंगे बी, क्योंकि आईटीसी का बेनिफिट कौन लेगा, वो बी लेगा, सी तो लेगा नहीं, क्योंकि बिल तो बी के पास है। तो इस केस में गवर्नमेंट बोलती है, देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, principal place of business of third person, यानी कि इसी को ही जो हम क्या मानेंगे, place of supply, that's it. क्या लगेगा आपका, आईजीएसटी। क्लियर। तो यहाँ पे हमेशा देखना, यहाँ पर जो है आपका जो प्रिंसिपल जो पर्सन है, ठीक है, वही यानी जो थर्ड पर्सन है, इससे यानी जिसने इंस्ट्रक्ट किया हुआ है, क्योंकि बिल जिसके पास है उसी को आईटीसी मिलेगा, तो उसी के अकॉर्डिंग जो है वो उसको क्या मानेंगे हम, प्लेस ऑफ सप्लाई, राइट। चलिए थर्ड केस देखिए यहाँ पर, where the goods, where the there is no movement of goods. देखिए पहले के केस क्या था, मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्वमेंट थी, दूसरे केस में गुड्स की इन्वॉल्वमेंट थी बट गुड्स कहाँ डिलीवर कर दिए, किसको कर दिए, बिल टू शिप मॉडल के अकॉर्डिंग किसी और पर्सन को दे दिए, ठीक है, on the direction of third person.
लेकिन थर्ड केस में क्या है यहाँ पर अब गुड्स की मूवमेंट ही नहीं हो रही। गुड्स की मूवमेंट मतलब नहीं हो रही, मतलब मतलब समझ नहीं आया। मतलब ये जैसे मान लीजिए कि आप कोई मान लीजिए घर खरीद रहे हो, कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हो, अब प्रॉपर्टी आप खरीद रहे हो वेल फर्निश्ड, ठीक है। वैसे तो देखिए प्रॉपर्टी जब आप मान लीजिए खरीद रहे हो, आपने पूरी एक पेमेंट एक साथ कर दी, तो आपको पता है इसमें जो गुड्स प्रॉपर्टी केस में वो जो बिल्डिंग है वो जीएसटी से बाहर हो जाता है। लेकिन अगर मान लीजिए वेल फर्निश्ड, राइट, अगर आप बिल, कोई बिल्डिंग खरीद रहे हो, कोई फ्लैट खरीद रहे हो, तो फर्नीचर तो आपने खरीदा, लेकिन क्या होता है फर्नीचर जो आपने खरीदा क्या उसकी मूवमेंट हुई नहीं हुई। तो प्लेस ऑफ सप्लाई केस में क्या होगा, location of such goods at the time of delivery to the recipient, यानी कि लोकेशन ऑफ सच गुड्स, यानी कि गुड्स की लोकेशन जहाँ पर है, ठीक है, उसी को क्या मानेंगे, place of supply. I repeat, जैसे मान लीजिए कि एक सप्लायर है, ठीक है, वो मान लीजिए रियल एस्टेट का बिजनेस है उसका, मान लीजिए वो दिल्ली में जो रजिस्टर्ड है, ठीक है, एक प्रॉपर्टी है जिसकी मान लीजिए लोकेशन कहाँ पर है, वो यूपी में है, ठीक है, एक रेसिपिएंट है जो इस मान लीजिए बिल्डिंग को खरीद रहा है या घर को खरीद रहा है, वो रेसिपिएंट आ कहाँ से रहा है, मान लीजिए वो आ रहा है हरियाणा से, राइट। <clears throat> तो देखिए यहाँ पर place of supply, sorry place of supplier तो दिल्ली ही मान के चलेंगे, no doubt. Place of supplier, या इसको आप समझ लीजिए यहाँ पर इसको लिख सकते हैं लोकेशन ऑफ सप्लायर, ताकि कंफ्यूजन ना हो। लेकिन प्लेस ऑफ सप्लाई यहाँ पर क्या होगी, where the property is situated या where the goods are being delivered to the recipient. तो यूपी क्या हो जाएगा यहाँ पर, प्लेस ऑफ सप्लाई, तो क्या लगेगा आपका आईजीएसटी। अब मान लीजिए दूसरे सिनेरियो में मान लीजिए सप्लायर वो यूपी से ही है, तो फिर उस केस में क्या लगेगा, CGST plus IGST, that's it, ठीक है। तो याद रखना जहाँ पर गुड्स की डिलीवर नहीं हो रही, that means movement नहीं हो रही, तो location of such goods would be place of supply. Fourth point, where goods are assembled और इंस्टॉल्ड, यानी कि गुड्स की मूवमेंट हो लेकिन गुड्स क्या हो रहे हैं, इंस्टॉल्ड किए जा रहे हैं, तो उस केस में क्या हुआ, place where goods are assembled और इंस्टॉल्ड, ठीक है। इसका एग्जांपल देखिए, मान लीजिए इस अब बिल्डिंग नहीं है, अब क्या है, मान लीजिए आपको जो है एक लिफ्ट इंस्टॉल करानी है, लिफ्ट इंस्टॉल करानी है, ठीक है। अब मान लीजिए वो कहाँ पर है, मान लीजिए वो है मुंबई में, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पर जो सप्लायर है वो क्या करता है, लिफ्ट इंस्टॉल करता है, लेकिन वो सप्लायर वो रजिस्टर्ड कहाँ पर है, दिल्ली में है, ठीक है। रेसिमेंट आया हरियाणा से, उसका मान लीजिए कोई ऑफिस है या घर है, कुछ भी कह लो, वो मुंबई मुंबई में है, ठीक है। अब उसने बोला कि मेरी एक मुंबई में प्रॉपर्टी है, आ, वो मेरे अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, तो वहाँ पर जो एक लिफ्ट इंस्टॉल करनी है। तो प्लेस ऑफ सप्लाई क्या मानेंगे यहाँ पर मानेंगे, where the machine is installed और where the lift installed, that is called place of supply. तो लोकेशन सप्लायर क्या होगी, Delhi, place of supply Mumbai, दोनों के स्टेट अलग हो गए तो क्या बना आईजीएसटी। मान लीजिए सप्लायर ही मुंबई में बैठा है तो फिर तो फिर क्या रहेगा आपका intrastate, that mean CGST plus SGST. Then fifth point, where goods are supplied on board a conveyance like a vessel, aircraft, train और मोटर व्हीकल। वही केस आके देखिए, अभी मैंने जो ऊपर सीन केस लिया था इसको एक बार अच्छे समझते हैं। जैसे मान लीजिए आप एक फ्लाइट ले रहे हो, ठीक है, फ्लाइट लिया मान लीजिए आपने एक ए स्टेट से, ठीक है। इसके बाद जब भाई मान लीजिए आप फ्लाइट में बैठ गए, ठीक है। अब मान लीजिए एयर होस्टेस आई, आपने मान लीजिए कोई एक मान लीजिए मैगजीन परचेज कर रहे हो, तो आप मान लीजिए बी स्टेट में आए, आपने मैगजीन परचेज करने के लिए बोला उसको, एयर होस्टेस को। उसके बाद जब सी स्टेट में आए तब उसने जो आपको वो मैगजीन डिलीवर करी, पेमेंट आपने मान लीजिए डी स्टेट में आके करी और आपको जाना कहाँ था, ई स्टेट में, ठीक है। तो इस इस केस में जो यहाँ पर जो है हम प्लेस ऑफ सप्लाई क्या माने, तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, place where such goods are been taken on board the conveyance. That means मान लीजिए ये जो फ्लाइट है वो मान लीजिए किसी और स्टेट से आ रही है, मान लीजिए जेड, और वहाँ से जेड स्टेट से जो है वो उस मैगजीन को जो है वो क्या करा है, वहाँ से चढ़ाया गया है, ठीक है। तो इस केस में अब प्लेस ऑफ सप्लाई क्या मानेंगे, ये मानेंगे place of supply. I repeat, जब आप ऑन बोर्ड कोई भी गुड्स परचेज कर रहे हो, कोई भी गुड्स, मैं बात कर रहा हूँ, मैं सिर्फ गुड्स की बात कर रहा हूँ, सर्विस की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ गुड्स की बात कर रहा हूँ। आप कोई गुड्स परचेज कर रहे हो, कोई भी बुक हो गई, ठीक है, चाहे वॉलेट हो गया, चाहे मैगजीन हो गई, चाहे बुक्स हो गई, कुछ भी हो गया, ठीक है। तो उस केस में देना है कि उस फ्लाइट के दौरान आप कुछ भी परचेज कर रहे हो, उससे वो प्लेस ऑफ सप्लाई नहीं होगा। वो देखेंगे कि उस फ्लाइट पे वो गुड्स कहाँ से आए, जिस स्टेट में वो गुड्स वहाँ पर जो है चढ़ाए गए थे, उसको क्या मानेंगे, प्लेस ऑफ सप्लाई।
ऑलराइट, तो ये था आपका फिफ्थ केस एंड ये हो गया आपका सेक्शन टेन, टेन जो है ओवर हो चुका है। इसमें पाँच केसेस हैं। सेकंड पॉइंट आते हैं, देखिए सेक्शन इलेवन आपका स्टार्ट हो चुका है। सेक्शन इलेवन देखिए कब, कब होता है आपका। देखिए सेक्शन टेन हमने क्या पढ़ा था, सेक्शन टेन कब एप्लीकेबल होता है, where the location of supplier and the recipient are within India. But eleven कब लगेगा, अगेन गुड्स की बात है, लेकिन यहाँ पर जो है इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात हो रही है, ठीक है, यानी गुड्स इंपोर्ट करे जा रहे हैं या फिर एक्सपोर्ट करे जा रहे हैं, यानी कि यहाँ पर या तो सप्लायर या लोकेशन जो कोई एक जो है वो आउटसाइड इंडिया है, राइट। चलिए पहले केस पढ़ते हैं इंपोर्ट। इंपोर्ट में देखिए क्या लिखा हुआ है, goods bringing into India from a place outside India. तो इस केस में क्या मानेंगे, लोकेशन ऑफ इंपोर्टर, और क्या लगेगा इस पर, आईजीएसटी। इसमें तो कोई बात ही नहीं है, इसमें तो हमेशा क्या लगता है आपका आईजीएसटी। यानी कि अगर मान लीजिए आपको गुड्स इंपोर्ट कर रहे हो, ठीक है, तो गुड्स को इंपोर्ट करने में यहाँ पर जहाँ आपकी लोकेशन जिस स्टेट में होगी, जिस स्टेट में होगी इंडिया में, तो वहाँ पे क्या लगेगा आपका आईजीएसटी। एक्सपोर्ट में क्या लिखा हुआ है, taking goods outside India to a place outside India. देखिए इसका मतलब क्या हो, ध्यान से देखिए। मान लीजिए ये एक इंडियन लैंड मास है, ठीक है। अब मान लीजिए आपने क्या करा कि गुड्स पहले जो है एक्सपोर्ट किए। अच्छा, आपको पत, I guess पता होगा कि कुछ, अ, यहाँ पर जो है ये कुछ वाटर होता है अप टू 200 नॉटिकल माइल्स, ये होता है अप टू 200 नॉटिकल माइल्स, यानी कि इसी एरिया के अंदर अंदर जो भी एरिया है वो इंडिया का पार्ट माना जाता है। देखिए वैसे ये कितना अजीब बात है कि हम इंडिया में रहते हैं और हमें समझना पड़ रहा है कि इंडिया का कौन सा पोर्शन जो है इंडिया का माना जाता है। देखिए ये तो आपका जो है वो तो लैंड मास है ही, ये तो ये माना नहीं जाता तो है ही, ठीक है। लेकिन यहाँ पर बात कर रहा हूँ जो वाटर एरिया है, तो वो क्या वाटर एरिया भी इंडिया का पार्ट है, तो वो कब तक कितना माना जाता है, only up to 200 nautical miles, ठीक है। तो जैसे ही मान लीजिए आपने गुड्स एक्सपोर्ट किए 200 नॉटिकल माइल्स, माइल्स के बाहर, तो वो गुड्स एक्सपोर्ट हो चुके हैं, ठीक है। I repeat, जैसे देखिए मान लीजिए आपने जो गुड्स एक्सपोर्ट किए इससे बाहर, taking goods outside India to a place outside India. अब मान लीजिए अगर आप इसको वापस लेके आ गए तो फिर ये एक्सपोर्ट का केस नहीं बनेगा, यानी एक्सपोर्ट मीन्स बाहर ले गए, बाहर छोड़ दिया, वापस लेके नहीं आना, क्योंकि फिर तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट दोनों बन गया ना, ठीक है। तो इस केस में सिर्फ बाहर लेके जाओ और बाहर छोड़ दो। तो इस केस में प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगा, location outside India. I repeat, import के केस में जो इंपोर्ट हो रहा है वही प्लेस ऑफ सप्लाई, और एक्सपोर्ट के केस में जो रेसिपिएंट है की लोकेशन होगी, that means location outside India.
ठीक है, तो उस केस में क्या मानेंगे हम, place of supply, location outside India, right. So students, today we have covered that is, uh, two section, two section, that is, uh, section 10, section 10 applicable where the recipient and the, uh, supplier are both in India, and section 10 applicable where, uh, either or either of the supplier and the recipient are outside India. That means there is a case of importer or might be exporter, right? So this is the all about, that means, uh, the place of supply of goods under section 10 and 11. Now in the next video lecture we will talk about the services. I hope you have understood very well. Thank you.